चलो भैया, कैसे हो आप लोग, बताने के प्रयास करना और I hope बिल्कुल अच्छे मस्त स्वस्थ होंगे। अगर आज का जो लेक्चर स्किप करेगा, आज का लेक्चर जो नहीं देखेगा, यानी कि मैथ्स में हंड्रेड में हंड्रेड का उसका सपना खत्म होने वाला है। देखो, अगर मैथ्स में अच्छे से अच्छे नंबर लाना है तो इस लेक्चर को मात्र दस मिनट से कम का लेक्चर है, कम का वीडियो है, इसको देखने का प्रयास जरूर करना। मेरे दोस्त, आज के लेक्चर में आपको बताने वाला है कि मैथ्स में कौन कौन चैप्टर आपको पढ़ना है और कौन कौन चैप्टर से हंड्रेड में हंड्रेड कर सकते हो। ऐसे मैथ की बात करें मेरे दोस्त, तो यह मैथ Bihar Board इंटर परीक्षा 2025 का जो न्यू सिलेबस है, उस सिलेबस में कौन कौन चैप्टर पढ़ना है और कौन चैप्टर पढ़ना आपके लिए इंपॉर्टेंट है और किस चैप्टर से कितना ऑब्जेक्टिव आता है, कितना दो नंबर वाला क्वेश्चन आता है, कितना पांच नंबर वाला क्वेश्चन आता है, किस चैप्टर पर ज्यादा फोकस करना है, सब सवाल का जवाब आज मिलने वाला है इस लेक्चर में। मेरे मित्र याद रखना, किस चैप्टर से कितना नंबर पूछता है, कौन चैप्टर आपके लिए पढ़ना इंपॉर्टेंट है, कौन चैप्टर नहीं पढ़ोगे तैयो काम चलने वाला है। तो सभी बात का आज यहाँ पे जिक्र होने वाला है मेरे दोस्त। तो हंड्रेड में हंड्रेड की हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ मैं आपको बता रहा हूं, अगर आप पांच चैप्टर पढ़ लेते हो पूरा में पूरा नंबर कर सकते हो। कौन कौन चैप्टर है चलो बताने के प्रयास करता हूं मेरे दोस्त। फटाफट आप लोग चलो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबा लीजिए और तब तक आप टेलीग्राम भी ज्वाइन कर लेना, kkg classes सर्च करके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलो मेरे दोस्त, सबसे पहले हम सिलेबस की ओर बढ़ने के प्रयास करें तो सबसे पहला आपको सिलेबस में, मैथ के सिलेबस में देखना मेरे दोस्त, आपको यहाँ पे दो कैटेगरी दिख रहा होगा, मैं आपको बताऊंगा समझाऊंगा भी क्या है। तो सबसे पहला अगर चैप्टर का, यहाँ पे जो चैप्टर का नाम दिया गया है, यहाँ पे देखो इसके नीचे जो भी होगा चैप्टर का नाम, उस चैप्टर के सामने दिया होगा यहाँ पे ऑब्जेक्टिव है, इसमें जितना ऑब्जेक्टिव पूछा गया है, कौन चैप्टर में कितना ऑब्जेक्टिव पूछता है। यहाँ पे शॉर्ट क्वेश्चन मतलब होता है लघुत्तरीय प्रश्न उत्तर, यानी कि इसके बगल में जो भी इसके नीचे दिया गया लघुत्तरीय प्रश्न उत्तर जो चैप्टर से जितना पूछता है, ठीक है ना। इसके बगल में लॉन्ग क्वेश्चन है जो आपके सामने लॉन्ग क्वेश्चन जितना पूछता है जिस चैप्टर से, और टोटल नंबर, यहाँ पे टोटल नंबर है किस चैप्टर से कितना नंबर टोटल पूछता है। चलो लेक्चर को शुरू करते हैं। सबसे पहला चैप्टर आपको पढ़ना है चैप्टर नंबर वन, जो आपको class 12th के चैप्टर नंबर वन मैथ का है, जिसका नाम है रिलेशन एंड फंक्शन, जिसको हम संबंध एंड फलन कहते हैं, जिससे आपके एग्जाम में चार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, चार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, एक दो नंबर वाला क्वेश्चन आता है, यानी कि लघुत्तरीय प्रश्न उत्तर, यानी कि शॉर्ट क्वेश्चन। टोटल जो हुआ छह नंबर हुआ, क्योंकि दो नंबर वाला क्वेश्चन के लिए एक क्वेश्चन यानी कि दो नंबर मिलेगा और चार दो छह नंबर, यानी कि लॉन्ग क्वेश्चन नहीं पूछता है, यानी कि चैप्टर वन से छह नंबर का आपके एग्जाम में पूछता है। मैं आपको समझाऊंगा, टेंशन मत लो, कौन चैप्टर पढ़ना भी है।
चैप्टर टू है जिसका नाम है inverse trigonometric function. Inverse trigonometric function मतलब होता है प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन। भैया जी प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन का मतलब हुआ यानी कि जो त्रिकोणमिति का उल्टा, और यह जो त्रिकोणमिति फलन है इसे आपके एग्जाम में आठ ऑब्जेक्टिव पूछे जाते हैं। कितने? आठ ऑब्जेक्टिव। कितने? आठ ऑब्जेक्टिव पूछे जाते हैं और दो शॉर्ट क्वेश्चन यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न उत्तर दो और एक लॉन्ग क्वेश्चन यानी कि एक पांच नंबर वाला क्वेश्चन पूछता है। अगर हम टोटल नंबर की बात करें, आठ नंबर ही और ये दो दो चार, कितना हो गया इसका टू चार नंबर, पांच नंबर, नौ नंबर और आठ, नौ आठ सत्रह नंबर हो गया भाई। यहाँ पे थोड़ा मैं यहाँ पे मिसिंग कर दिया, तेरह नंबर नहीं, अगर तेरह नंबर तभी हो सकता है जब आपको यहाँ पे लॉन्ग क्वेश्चन नहीं पूछेगा, लेकिन लॉन्ग क्वेश्चन एक पूछेगा, दो शॉर्ट क्वेश्चन पूछेगा और कम से कम पांच से आठ ऑब्जेक्टिव पूछेगा। लगभग यह आपको पंद्रह नंबर के एग्जाम में पूछ देता है, पंद्रह से सोलह नंबर के एग्जाम में पूछ देता है। यानी कि इस चैप्टर को तो पढ़ना इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। चलो ऐसे मैं बता देता हूँ टोटल में क्या है, आगे चलिए। अगला का चैप्टर आपके पास मैट्रिक्स। मैट्रिक्स जो अभी कहते हैं, जो बहुत अच्छा चैप्टर है, बहुत छोटा चैप्टर है और बहुत हल्का चैप्टर है, जिसे आपके एग्जाम में आठ ऑब्जेक्टिव एक शॉर्ट क्वेश्चन यानी कि टोटल दस नंबर के आपके एग्जाम में पूछ देता है और बहुत इजी है, इससे लॉन्ग क्वेश्चन नहीं पूछता है, ठीक है ना। अगला का चैप्टर है फाइव नंबर चैप्टर जिसका डिटर्मिनेंट कहते हैं, हिंदी में सारणिक कहते हैं। इसे आपके एग्जाम में चार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, एक शॉर्ट क्वेश्चन और एक लॉन्ग क्वेश्चन फिक्स है कि पूछेगा। मेरे मित्र अगर बात करें तो देखो मेरे दोस्त, अगर यहाँ पे नंबरिंग थोड़ा बगल में गलती लिखा गया है, यहाँ पे सत्रह नंबर होना चाहिए, यहाँ पे दस नंबर और यहाँ पे पांच, यानी कि पांच दो सात चार, सात चार ग्यारह, यानी कि सात नंबर या ग्यारह नंबर का पूछता है एग्जाम में आपसे। ये ग्यारह नंबर का इस चैप्टर से पूछता है, सारणिक चैप्टर से, क्योंकि ग्यारह नंबर इसलिए हो गया क्योंकि इस चैप्टर से लॉन्ग क्वेश्चन एक पक्का आता है, हर साल आता है सारणिक से। अगला का चैप्टर है, देखो मेरे दोस्त ये एनसीईआरटी का चैप्टर है, एनसीईआरटी का चैप्टर है और हम लोग को थोड़ा थोड़ा कैटेगराइज पढ़ाया जाता है। जैसे कि यहाँ पे चैप्टर फोर तक तो किसी को दिक्कत नहीं होता है, लेकिन चैप्टर फाइव में बढ़ोगे तो अधिकतम जगह क्वेश्चन को डिवाइड कर दिया गया। कैसे मैं आपको समझा देता हूं। चैप्टर फाइव का जो नाम है, ऐसे एनसीईआरटी में इसका नाम देखोगे तो कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी होता है। क्या होता है? कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी। और इसी का एक चैप्टर है, मतलब पांचवा जो चैप्टर है ना, इसी का एक टॉपिक है डिफरेंशिएशन, जिसको हम अवकलन कहते हैं। वह कोई चैप्टर नहीं पढ़ना है, वह चैप्टर एक टॉपिक है जो चैप्टर नंबर फाइव का है। आप देखना है एनसीईआरटी में, उसका है कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी होगा, यहाँ पे सत्यांत एवं अवकलनीयता, उसी का एक टॉपिक है डिफरेंशिएशन, जिसको अवकलन कहते हैं, ठीक है ना। और इस चैप्टर में जो चैप्टर का नाम है कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी, इस चैप्टर से पूछता ही नहीं है। इस चैप्टर इसमें एक टॉपिक पढ़ना अवकलन, जिसको डिफरेंशिएशन कहते हैं, उससे आपके एग्जाम में चौदह से पंद्रह ऑब्जेक्टिव पूछता है भाई, चौदह से पंद्रह, चार शॉर्ट क्वेश्चन यानी कि कितना देखो, चौदह ऑब्जेक्टिव, चार दूना आठ नंबर का लघुत्तरीय प्रश्न उत्तर, एक लॉन्ग क्वेश्चन यानी कि एक गुने पांच यानी कि पांच नंबर। हिसाब जोड़ लो, चौदह आठ कितना हो गया, चौदह आठ बाईस और पांच सत्ताईस, यानी कि टोटल आपको सत्ताईस नंबर के एग्जाम में पूछता है भाई, सत्ताईस नंबर का डिफरेंशिएशन से। इस चैप्टर से ना, इस चैप्टर का एक टॉपिक है जिसको डिफरेंशिएशन कहते हैं, अवकलन कहते हैं। टोटल आपको सत्ताईस नंबर, इससे अवकलन पढ़ना बहुत जरूरी है। सत्ताईस नंबर उठा रहा है भाई, सोच लो, ठीक है ना। अगला हमारा टॉपिक है एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव, यानी कि अवकलन के अनुप्रयोग। यह चैप्टर पढ़ो या ना पढ़ो कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो पहले का चैप्टर आपको छठा चैप्टर पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना, छठा चैप्टर पढ़ने की जरूरत नहीं, छोड़ दीजिए। चैप्टर नाम है अवकलन का अनुप्रयोग, ठीक है ना, जिससे आपको objective zero, short question zero, by the case भूल भुलैया एक लॉन्ग क्वेश्चन पूछेगा तो पूछेगा, नहीं तो नहीं पूछेगा। यह जीरो है, यह जीरो है, बस एक लॉन्ग क्वेश्चन पूछता है। लेकिन लॉन्ग क्वेश्चन आपका मेकअप कहाँ से हो जाएगा, एगो आपको एगो तो क्लियर हो जाएगा सारणिक से, एगो डिफरेंशिएशन से, दो गो चार क्वेश्चन का जवाब ही देना है, एगो आपका हो जाएगा यहाँ पे इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन से, और एक हो जाएगा आपका इंटीग्रेशन से। ऐसे पूछने के लिए तो पूछबे करेगा पांच को ना, आप पूछेगा आठ को एग्जाम में, आठ को पूछेगा एग्जाम में, टोटल आठ पूछते हैं, लेकिन आपके आठ पूछेगा लेकिन आपको चार जवाब देना है। तो इस चैप्टर को, सिक्स नंबर चैप्टर को पढ़ने की जरूरत नहीं है, इसको आप छोड़ दीजिए, ठीक है ना। ऐसे में कौन कौन पढ़ना है उसको भी बताएंगे, टेंशन मत लो। यहां तक आपको समझ में आया कि यहाँ तक कितना पूछता है, इसका पीडीएफ मैं टेलीग्राम पे डाल दूंगा, kkg classes सर्च करके टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है ना। अगला हमारा पढ़ना है इंटीग्रेशन। भैया इंटीग्रेशन सबके बाप है, पूरा मैथ का बाप है, समझ लीजिए। इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन जिसको समाकलन कहते हैं, चैप्टर नंबर सेवन है, जिसे आपको 25 ऑब्जेक्टिव, कितना 25, भाई आपको ऑब्जेक्टिव का जवाब कितना देना है तो 50, जिसमें से 25 अकेला देता है इंटीग्रेशन, सोच लीजिए। अरे भाई 50 जवाब देना, 25 तो इंटीग्रेशन से रहता है, ऐसे पूछता भले 100 है, 25 पूछ देता है, तो 25 आपका इंटीग्रेशन से ऑब्जेक्टिव। आठ शॉर्ट क्वेश्चन, आठ शॉर्ट क्वेश्चन मतलब जान रहे हैं 16 नंबर, आठ गुने दो मतलब 16 नंबर। सुन रहे, देख रहे हैं क्या है इंटीग्रेशन, यही है। 25 ऑब्जेक्टिव, 16 नंबर का सब्जेक्टिव शॉर्ट क्वेश्चन है, दो लॉन्ग क्वेश्चन यानी कि 10 नंबर, पांच गुने दस, हिसाब जोड़ लो कितना हो गया, यहाँ पे हो गया 26, 26 और 25 कितना हो गया, बावन नंबर का पूछता है भाई, तैतालीस नंबर नहीं बावन नंबर पूछता है, ठीक है ना। आप ये 26, ऐसे 26 और इक्यावन हो गया ना, इक्यावन नंबर का, इक्यावन नंबर का एग्जाम में पूछता है, यानी कि आधा, पूरे पूरे मैथ का आधा अकेला घिर कर सौ नंबर के एग्जाम होता है, इक्यावन नंबर तो इसी चैप्टर से पूछ रहा है भाई। इंटीग्रेशन को कभी स्किप नहीं करें, इंटीग्रेशन नहीं पढ़े तो मैथ में कुछ नहीं होने वाला है, चाहे कुछ भी कर लो, हंड्रेड में हंड्रेड कभी नहीं आ सकता। इंटीग्रेशन पढ़ना जरूरी है, इंटीग्रेशन पढ़ना जरूरी है, ठीक है। तो इंटीग्रेशन को कैसे भी पढ़ना पड़ेगा।
अगले का चैप्टर एट नंबर चैप्टर उसको छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। एट नंबर चैप्टर क्या है यहाँ पे, एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रेशन, समाकलनों का अनुप्रयोग, जिसे ऑब्जेक्टिव भी नहीं आता है, सब्जेक्टिव भी नहीं आता है, मात्र एक लॉन्ग क्वेश्चन कभी कभी आता है, वो भी हरदम नहीं आता, कभी कभी, इसलिए इस चैप्टर को भी छोड़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। यानी कि चैप्टर नंबर आपको चैप्टर नंबर सिक्स और चैप्टर नंबर एट नहीं पढ़ना है। अब उसके बाद है chapter number nine. Chapter number nine important है भाई थोड़ा सा। अगर यहाँ पे अवकलन समीकरण, जिसको हम लोग यहाँ पे कहते हैं डिफरेंशियल इक्वेशन, चैप्टर नंबर नाइन जो अच्छा चैप्टर है, ठीक है ना। चैप्टर नंबर नाइन जिसका नाम है अवकलन, अवकलन समीकरण, डिफरेंशियल इक्वेशन, जिससे आपको छह ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, दो शॉर्ट क्वेश्चन, एक लॉन्ग क्वेश्चन पूछता है। टोटल आपको पंद्रह नंबर का एग्जाम में पूछ देता है, ठीक है ना। अगला का चैप्टर आपके पास है जो टेन नंबर चैप्टर है, जो सबसे इजी है और सबसे आसान है और अच्छा खासा एग्जाम में पूछता है, लगभग देखो छब्बीस नंबर का पूछता है, जिसका नाम है वेक्टर। आप ये सदिश बीजगणितीय, आप ये याद रखना, सदिश बीजगणित की बात करें मेरे दोस्त, जिसको वेक्टर कहते हैं, और वेक्टर का कम से कम पंद्रह ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, तीन शॉर्ट क्वेश्चन और एक लॉन्ग क्वेश्चन, ठीक है ना। यानी कि पंद्रह छह इक्कीस और अब पंद्रह और छह इक्कीस और पांच सत्ताईस हो गया, लेकिन यहाँ पे छब्बीस लिखा है, कोई दिक्कत नहीं, एक नंबर इधर उधर होता रहता है। याद रखना टोटल इस चैप्टर से छब्बीस नंबर पूछता है, जिसमें से पंद्रह ऑब्जेक्टिव, यानी कि अगर यह समाकलन क्लियर कर लिए, वेक्टर क्लियर कर लिए और साथ में साथ में और अवकलन क्लियर कर लिए, मतलब आपको डिफरेंशिएशन क्लियर कर लिए, पूरा ऑब्जेक्टिव क्लियर हो जाएगा पचास में पचास। तो वेक्टर पंद्रह ऑब्जेक्टिव, तीन शॉर्ट क्वेश्चन और एक लॉन्ग क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछता है, टोटल पच्चीस छब्बीस सत्ताईस नंबर के एग्जाम में पूछ देता है। अगले का चैप्टर आपको थ्री डी है, इसको नहीं पढ़ोगे तो ये काम चल जाएगा। थ्री डी जिसको हम लोग क्या कहते हैं यहाँ पे त्रिकोणमिति, यहाँ पे कैसे थ्री बी में ज्यामिति कहते हैं, थ्री डी ज्योमेट्री कहते हैं, इसको नहीं पढ़ोगे तब पर भी काम चल जाएगा। चैप्टर नंबर आपका ग्यारह है। चैप्टर नंबर बारह जिसको एल एल पी क्या कहते हैं, एलपीपी कहते हैं, LPP linear program problem, linear program problem जिसको कहते हैं। इससे ऑब्जेक्टिव तो पूछता है लेकिन इजी पूछता है। ऑब्जेक्टिव आपको दो पूछेगा, शॉर्ट क्वेश्चन नहीं पूछेगा, लॉन्ग क्वेश्चन एक पूछेगा। और याद रहे ऑब्जेक्टिव पूछे या ना पूछे, शॉर्ट क्वेश्चन पूछे या ना पूछे, या पूछे या ना पूछे, लेकिन लॉन्ग क्वेश्चन एक कंफर्म है, पूछेगा पूछेगा, यानी कि पांच नंबर का एक कंफर्म है। अगर इसको भी नहीं भी पढ़ते हो काम चलेगा, लेकिन ये ग्राफ है तो ग्राफ एक सीख लोगे तो क्या दिक्कत। अगर मैं आपको पांच मिनट के अंदर पांच में पांच नंबर उठवा देता हूं तो कोई दिक्कत नहीं है। बस ये लॉन्ग क्वेश्चन के लिए मैं सिखाऊंगा आपको, सिर्फ लॉन्ग क्वेश्चन के लिए, और ये ज्यादा नहीं है, बस दो मिनट के काम है, ग्राफ सीख जाओगे काम खत्म। ग्राफ आपको बनाकर बता दिया जाएगा, ये क्लियर हो जाएगा पांच नंबर। तो ग्राफ सीखना जरूरी है, ग्राफ सीख लोगे गर्दा उठ जाएगा, ठीक है ना। यह चैप्टर पढ़ने की जरूरत नहीं, बस एक।
दो क्वेश्चन मैं आपको समझा दूंगा, पूरे क्वेश्चन समझ जाओ, ग्राफ में कुछ है नहीं, इसलिए इस चैप्टर पढ़ोगे नहीं, न पढ़ो, बस आपको दो क्वेश्चन को क्या करूंगा, ग्राफ समझा दूंगा, पांच नंबर आप उठा लोगे, क्योंकि एक लॉन्ग क्वेश्चन इससे पूछता है, ठीक है ना। टोटल आठ लॉन्ग क्वेश्चन पूछेगा, जिसमें से एक लॉन्ग क्वेश्चन इसमें भी होगा और यह लॉन्ग क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछेगा, जो आराम जवाब देना सबसे इजी होगा, पांच नंबर पूरा मिलेगा, इसलिए आराम से कर सकते हो। अगला चैप्टर है हमारा प्रोबेबिलिटी, प्रायिकता। प्रायिकता जो चैप्टर जिसे तीन ऑब्जेक्टिव, दो शॉर्ट क्वेश्चन, लॉन्ग क्वेश्चन नहीं पूछता है, टोटल सात नंबर का एग्जाम में पूछ देता है। अब बात आता है कि पूरा तो ये हो गया, तो भाई कौन चैप्टर पढ़े कौन चैप्टर ना पढ़े, तो आप देखना इसमें हम कुछ हाईलाइट किए हैं। देखिए मेरे दोस्त, यह में हाईलाइटेड है, यह हाईलाइटेड है, देखो यह कलर कुछ चेंज है, इसका भी कलर कुछ चेंज है। आई मीन जो कलर चेंज है उसको पढ़ना है, बहुत पढ़ना पड़ेगा भाई हंड्रेड हंड्रेड उठाने के लिए। एक तो इंटीग्रेशन है, एक वेक्टर है, कम से कम यह दो चैप्टर पूरा पढ़ना पड़ेगा। दो चैप्टर पढ़ने से फायदा क्या है कि आपको कम से कम यहाँ पे इक्यावन नंबर मान लेते हैं, पैंतालीस नंबर इसका मान लेते हैं, पैंतालीस है इसका पच्चीस नंबर मान लेते हैं, कितना हुआ पैंतालीस पच्चीस, सत्तर नंबर हो गया भाई। और सत्तर नंबर ये दो चैप्टर पढ़ने से उठ रहा है। और उसके बाद आपको बता दें कि कौन है, उसके बाद यह जो चार गो है, एक दो तीन चार, चार गो में तो सबसे दो गो तो हल्का है, अभी मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट तो सबसे हल्का है। सबसे भारी क्या है आपका, आपका यह आएगा डिफरेंशिएशन, जो डिफरेंशिएशन से सत्ताईस नंबर दे रखा है, लेकिन सत्ताईस नंबर से ज्यादा होगा, सत्ताईस नंबर ही हुआ, और दस नंबर और तेरह नंबर और सात नंबर, देख लो भाई अगर जोड़ोगे तो आपका सौ नंबर से प्लस जा रहा है। और बस इतना चैप्टर पढ़ लो, बस छह चैप्टर आपको inverse trigonometric function, matrix determinant और डिफरेंशिएशन, इंटीग्रेशन और वेक्टर, मात्र इतना चैप्टर पढ़िए, हंड्रेड में हंड्रेड कोई नहीं छीनेगा। अब बोलोगे सर पढ़ाई कैसे होगा, अब हो सकता है कि इसका पूरा तो पढ़ नहीं पाओगे, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर कैसे मिलेगा, तो मेरे दोस्त आपको बता देते हैं। बस सबका सेलेक्ट करके आपको लेके ले आया हूं। याद रखना हर चैप्टर से जो चैप्टर इंपॉर्टेंट है उस चैप्टर को ही देंगे, ज्यादा नहीं इधर उधर नहीं करेंगे। हर चैप्टर से तीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन क्लियर कीजिए, तीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हर चैप्टर से आठ वो सब्जेक्टिव नहीं भाई, कम से कम दस सब्जेक्टिव पढ़ना पड़ेगा, दस से बारह। अब देखो जिससे अगर जैसे इंटीग्रेशन है, इंटीग्रेशन पर आठ तो पूछ ही देता है, आठ तो वहां पे सब्जेक्टिव क्वेश्चन है करेगा, तो कम से कम उससे बीस पढ़ना पड़ेगा कि नहीं, पढ़ना होगा ना, पढ़ना होगा। तो हर चैप्टर से आठ सब्जेक्टिव शॉर्ट क्वेश्चन आंसर, और जिस चैप्टर से लॉन्ग क्वेश्चन पूछा जाता है, याद रखना जिस चैप्टर से पूछा जाता है लॉन्ग क्वेश्चन, लॉन्ग क्वेश्चन जो है जिस चैप्टर से पूछा जाता है उसी चैप्टर से, हर चैप्टर से क्या देंगे, जिस चैप्टर से पूछा जाता है उस चैप्टर से चार लॉन्ग क्वेश्चन। अगर मैं पांच चैप्टर को सेलेक्ट कर दूं, जो छह चैप्टर है, छह से लॉन्ग क्वेश्चन आता है, और छह से मैं क्या करूंगा चार चार सेलेक्ट कर दूंगा, 20 से 25 लॉन्ग क्वेश्चन होगा, मतलब मान लें 30 लॉन्ग क्वेश्चन आप प्रैक्टिस कर लेते हो, आराम से 4 लॉन्ग क्वेश्चन वहां से क्लियर हो जाएगा। पर दोस्त यह पूरे मिल जाएंगे, पूरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ओनली निन्यानवे रुपए में, मात्र निन्यानवे रुपए में ऑल सब्जेक्ट का मिल जाएगा। ऑल सब्जेक्ट नहीं, ऑल चैप्टर का मिल जाएगा। नंबर आपको नीचे दिख रहा है, कंटेक्ट कर लीजिएगा। और ये केवल यह मैथ ही नहीं, केवल मैथ का ही नहीं मेरे दोस्त, याद रखना इसमें आपको क्या क्या मिलेगा मैं आपको बता देता हूँ। अगर केवल मैथ ही नहीं, अगर चाहो तो आप केमिस्ट्री ले सकते हो, फिजिक्स ले सकते हो, बायो ले सकते हो, मैथ्स ले सकते हो, हिंदी ले सकते हो, इंग्लिश ले सकते हो, ऑल सब्जेक्ट का यहाँ पे है। और ऑल सब्जेक्ट का, हर सब्जेक्ट का निन्यानवे रुपया रखा गया है, लेकिन ऑल सब्जेक्ट लेने पर आपको ऑफर दिया जाता है टू नाइनटी नाइन में, तीन सौ में ऑल सब्जेक्ट मिल जाएगा, जिसमें हर सब्जेक्ट का तीन चार सौ ऑब्जेक्टिव, एक सौ बीस या हंड्रेड दो नंबर वाला क्वेश्चन आंसर मिले आंसर के साथ, साथ में बीस लॉन्ग क्वेश्चन। लेकिन मैथ में थोड़ा ज्यादा होगा, मैथ में देखो चालीस लॉन्ग क्वेश्चन है, क्योंकि प्रैक्टिस करना है, ये बनाने वाला चीज है, कोई याद करने वाला चीज नहीं है। ऑब्जेक्टिव तीन सौ दिया गया, यानी कि आपको छह चैप्टर पढ़ना है। अगर छह चैप्टर का अगर हम पचास पचास ऑब्जेक्टिव पढ़ते हैं तो आराम से हो जाएगा तीन सौ ऑब्जेक्टिव, यानी कि कम से कम इस चैप्टर से पचास पचास ऑब्जेक्टिव पढ़ना होगा ना, प्रैक्टिस करना है, तो इसलिए तीन सौ objective, hundred short question, hundred short question इसलिए क्योंकि छह चैप्टर ही पढ़ना है इंपॉर्टेंट में। अगर छह चैप्टर को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अगर हम हर चैप्टर का पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन देता हूँ, पंद्रह छक नब्बे, यानी कि आपका आराम से सौ के करीब हो जाएगा। इसलिए मेरे दोस्त ये मैथ है, उसके बाद ऑल सब्जेक्ट मिल जाएगा, नंबर आपको नीचे दिख रहा है, कंटेक्ट कर लीजिएगा। ऑफर आपका सीमित समय के लिए है, दो सौ निन्यानवे में ऑल सब्जेक्ट या एक एक करके लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। और पूरे एग्जाम तक मैं हेल्प करूंगा आपको, कहाँ व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से ज्वाइन कीजिए फटाफट आप लोग, ठीक है ना। तो यह सिलेबस, मेरा मकसद मेन सिलेबस था दिखाना आपको, सिलेबस आपको समझ में आ गया होगा। तो फटाफट आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल सब्सक्राइब करके टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, और आपको हर एक चीज बताऊंगा जिसमें डाउट है, चाहे कॉपी कैसे लिखे, कॉपी लिखने से लेकर तैयारी करने से लेकर लिखने का तरीका से लेकर इंपॉर्टेंट टॉपिक से लेकर गेस पेपर कौन सा लेना है, सब काम गाइडलाइन करेंगे मेरे दोस्त, बस मेरे साथ बने रहना। तो thank you watching for this video, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय मेरे दोस्त। और यह पीडीएफ मैं टेलीग्राम पे डालूंगा, जहां से आप अपने से देख सकते हो कौन चैप्टर से कितना नंबर पूछता है, ठीक है ना मेरे दोस्त। तो थैंक यू।